लो दोस्ते एक बास फिर साहब सबको बहुत बहुत स्वागत हमारे यूटूब चैनल लाइफ सी को इंदे में जी आँ दोस्तो बताने चाहूंगा अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो जल से लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर दो वैल आइकन को प्रेश करना ना भूलें जी आँ दोस्तो ताकि हम आप तक पहुंचा सके अपनी अगले आनेवली वीडियो सबसे पहले और आप सुन भाए एक से एक बहतर श्टोरी जी हाँ दोस्तो इसी तरह आज मैं आपके लिए एक खास स्टोरी लेकर आँ जिसमें आपको किसी के जीवन के बारे में किसी के इत्यास के बारे में बताऊँगा तो दोस्तो वीडियो को लाज तक देखना है बने रहें वीडियो के लाज तक ताकि आप पुरी जानकार यह आपको बताता चलूँ बैरम खां की जीबनी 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 जन्हों ने मुगल समराथ हुमाईू और उनके बेटे अकबर के लिए स्टेवा की और उनके राजिका बिस्तार करने में बहुत बड़ा योगदान दिया था बैरम खांने पानी पत की दूसरी आपको बताता चलूँ बैरम खां मुगल समराथ के परती तब तक बफ़ादार रहे जब तक की अकबर अपनी दाएं माहक अंगा के करीब नहीं आए क्योंकि माहक अंगा ने दोनों के बीच मदभेद पैदा कर दिये थे जी हां दोस्तों जब हमाईयों को इसलाम साहा की दिल्ली पर कबजा कर लिया जी हां दोस्तों मुगल समराज के फिर से अपने चर्मोत कर्स पर पहुँच गया क्योंकि उसमें बैरम खां का बहुत बड़ा योगदान था जब अकबर केबल 14 बरस का था तो हमाईयों की मिर्ती हो गई और बैरम खां ने अकबर का मार्क दरस कर लिया लेकिन बैरम की अगवाई में अकबर की शेना ने पानी पत 1556 की दूसरी लड़ाई में हेमु को हरा दिया और खोए गए छेत्रों पर पुना कबजा कर लिया जी हां दोस्तों आपको बताता चलों कि किस तरह रहा बैरम खां का योगदान तो दोस्ता आपको बतान कि ये कर दिया था कि वो अब बिलकुल बूड़े हो चुके हैं और कारे भर समालने में असमर्थ हैं जी हां दोस्तों अकबर उनकी इस बात से सहमत थे और उन्होंने बैरम खां को हज करने के लिए मक्का की यात्रा की विस्ता कर दी जी हां दोस्तों बैरम खां मक्का के लि ये मुगल समराज द्वारा भेजा गया है बैरम ने अपने आपको अपमानित महसूस किया और सेनाओं के खिलाब द्रोह की सुरूराद की जिसके कारण बैरम को बंदी मनाकर अकवर के राजदरवार में पेस किया गया अनादर करने की बजाए अकवर ने उनका आदर की और सम जिसके पिता को बैरम खाने पांच साल पहले एक यूद में मार गिर्द दिया था ने उनकी पीट पर छुरा भोग दिया था इसके बाद 31 जनवरी 1561 को बैरम खान की मिर्तियों हो गई जिया दोस्तों जो बैरम खान का का काफी बड़ा योगदान रहा था अकवर और हमाई यूँकि शेना को सहग दोने में उनका समराज बढ़ाने में तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इस तरह से बैरम खाने अपने कर्तब को निभाया लेकिन उनको क्या मिला निरास्ता जिया दोस्तों उनको निरास्ता मिली जिसके कारण उन्होंने अपनी ही शेना के ख मुआ निकाल दिया बिया कि यह कहकर की अब बोड़े हो चुके हैं اور कारबार समाले में इसमर्त हैं जी आदोस्तों अकबर शेयर की यह हैं दोस्तों आपको बताना चाहूंगा अगर इस वीडियो सम्मधित कोई भी सवाले सिकाथ तो कमेट सो अपमें जरूर लिख सकते हैं और दोस्तों अगर आपके पास कोई श्टोरी तो हमार साथ कर सकते कमेट सोगस में लिखके जरूर बताएं ताकि उसको अप आपने अपने कीम्ती बग दिया, धन्न बार